Guru Gita में हम लोग आगे बढ़ते हैं। शिव उवाच, मम रूपास्य देवित्वं त्व प्रीत्यर्थम वदाम्यहम लोकोपकारकः प्रश्नो न केनापि कृतः पुरा। अर्थात शिव कहते हैं, हे देवी, आप तो मेरा अपना स्वरूप हैं। आपका यह प्रश्न बहुत ही लोक कल्याण वाला है, लोक हितकारी है। ऐसा प्रश्न पहले कभी किसी ने नहीं पूछा। आपके प्रेम के कारण ही इसके उत्तर को मैं अवश्य कहूँगा। ये प्रारंभ से ही हम इसलिए बढ़ रहे हैं कि सारी चीज़ें बड़ी प्रीतिकर हैं। अभी ये दो प्रेमी प्रेयसी पति पत्नी उनके संवाद के साथ बात आगे बढ़ रही है। और शिव कहते हैं कि आप तो मेरा अपना ही स्वरूप है, अर्थात वो उनको स्वयं के समकक्ष ही देखते हैं और यही किसी संबंध की गुणवत्ता भी है। समकक्ष हैं, समकक्ष कोई बनता नहीं है। शिव इसमें इस बात को भी स्पष्ट कर देते हैं कि देवी चूंकि उनके साथ हैं, उनको जानती हैं, तो वो जानती हैं सारी बात को। ऐसा नहीं है कि वो नहीं जानती, लेकिन लोकहित के कारण, लोकोपकार के कारण, लोक कल्याण के लिए उन्होंने प्रश्न रखा है, इसलिए उसका समाधान दिया जाएगा। शिव कहते हैं ऐसा प्रश्न पहले किसी ने नहीं पूछा, तो ऐसा नहीं होता कि पहले किसी ने नहीं पूछा, पूछा होता है लोगों ने। ये कहने का ढंग होता है, ये प्रेमपूर्ण ढंग है कि पहले नहीं पूछा गया, अभी पूछा गया, क्योंकि जो चीज़ इतनी जीवंत होती है तो वो बिल्कुल अभी ही नई ही होती है, पुरानी नहीं होती है। तो देवी का प्रश्न एक जलती हुई आग की तरह है, पुराना नहीं है, वो अभी अभी आया है। इसीलिए शिव कह रहे हैं पहले किसी ने नहीं पूछा। आगे भी अगर कहना हो तब भी शिव यही कहेंगे पहले किसी ने नहीं पूछा। बात तो बड़ी सामान्य से ही पूछी है देवी ने, लेकिन वो इतनी प्रेम से, जीवंतता से भरी हुई बात है कि अनूठी हो जाती है। प्रश्न, जिज्ञासाएं कई तलों पर हो सकती हैं। कुछ जिज्ञासाएं हो सकती हैं बस बौद्धिक एक व्यक्ति के भीतर बेचैनी है, उसको बौद्धिक बेचैनी को शांत करने के लिए कोई कुछ पूछ रहा है। फिर बौद्धिक बेचैनी से कोई ऊपर भी उठ जाए तो उसके भीतर स्वयं की बेचैनी होती है कि स्वयं के भीतर अशांति है, उसको ठीक करने के लिए वो कोई प्रश्न रख रहा है।
बहुतायत तो ऐसे ही लोगों की। पहले वाली मेजोरिटी है बौद्धिक जिज्ञासा को शांत करने वाली, लेकिन जब कोई शिष्य की यात्रा पर जाता है तो आमतौर से शिष्य स्वयं का ही समाधान तो ढूंढ रहा है, उसके जीवन में अशांति है वो उसको ढूंढ रहा है। फिर शिष्य में भी एक और तल पैदा होता है जिसका प्रतिनिधित्व देवी कर रहे हैं कि शिष्य के अपने भीतर अब अशांति नहीं रह गई है, शांति घट गई है, लेकिन वो देखता है कि जो लोग पथ पर और चल रहे हैं उनको भी किसी विशेष मार्गदर्शन की आवश्यकता है, तो वो विशेष मार्गदर्शन उनके लिए घटे, इसलिए वो व्यक्ति जो अपनी जागृति की यात्रा पर जा चुका है, जो जिसने अपने अंधेरे पक्ष देख लिए हैं, वो वहां से वो प्रश्न रखेगा, उनका सटीक समाधान मिलेगा जो लोक कल्याण वाला होगा। लोक कल्याण से तात्पर्य कभी ये नहीं लेना चाहिए लोगों को कि हर किसी के कल्याण के लिए, जो पथ पर हैं, साधना पथ पर, उनके लिए कम से कम ये बातें पथ के प्रदीप बने, यानी कि उस रास्ते पर जलते हुए दीपक बने। उसलिए ये शब्द आएंगे गुरु के माध्यम से। शिव उस परम चेतना का ही प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। और शिव के इस बात के कुछ और निहितार्थ भी समझ लें, जब वो कहते हैं कि आप तो मेरा ही स्वरूप है। वस्तुतः हर शिष्य गुरु का ही स्वरूप होता है, उससे अलग नहीं है। गहरे अर्थों में गुरु भी एक इल्यूजन है, एक भ्रम है, शिष्य भी एक इल्यूजन है, एक भ्रम है। वही एक विराट चेतना एक शरीर मन में शिष्य का रूप ले रही, एक शरीर एक शरीर मन में गुरु का रूप ले रही, तो इसलिए अंतर नहीं है कोई। ये पहले कदम पर ही अंतर लगता है। तो इसलिए ये कहना शिव का कि आप तो मेरा ही स्वरूप हैं, तो सभी के ऊपर ये बात लागू होती, सभी ही उसी चेतना के स्वरूप हैं जिसका स्वरूप गुरु है। अब जब किसी के माध्यम से लोकहित के लिए कोई जिज्ञासा उठे तो इससे अधिक शुभ कोई बात नहीं होती, और इससे अधिक देखा जाए सुंदर बात भी कोई नहीं होती, और ऐसी बात पर पूरा अस्तित्व अपना प्रत्युत्तर देता है। वो बात कहीं सिमटी हुई नहीं रहती। व्यक्ति जब केवल अपने स्वार्थ के लिए जीना चाहता है तो सीमाएं उसको कचोटती हैं, परेशान करती हैं, और अस्तित्व का सहयोग भी वो देख नहीं पाता। लेकिन जब व्यक्ति अपने जीवन में संतुष्ट हो चुका होता है, अपनी बेचैनियों को समझ चुका होता है, उनके समाधान के रास्ते भी जान चुका होता है, फिर अपने अन्य सहयात्रियों के लिए वो सहायता करना चाहता है, तो फिर उसकी जो आंतरिक शक्ति है वो बड़ी प्रचंड हो जाती है और अस्तित्व का सहयोग भी अनेक अनेक अनगिनत रूपों में उस तक आने लगता है। और ये एक बड़ा ही एक रहस्यमय नियम यहाँ पर सक्रिय होना प्रारंभ होता है कि जो हम दूसरे के लिए भावना रखते हैं, पूरा अस्तित्व उसको लौटाकर हम तक ले आता है। शिष्य सही अर्थ में शिष्य तभी बना जब उसके भीतर औरों के कल्याण की भावना भी आई, और जब औरों के कल्याण की भावना आई तो उसका अपना व्यक्तिगत कल्याण भी कहाँ रुकने वाला है। वो तो होना ही अस्तित्व उसमें सहयोग तो देगा ही। आम तौर से तो लोग अपने ही स्वार्थ को पूरा करने में लगे हैं, अपने ही कल्याण में लगे हैं, और शिव कहते हैं देवी आपने दूसरों के कल्याण के लिए प्रश्न पूछा, बहुत अच्छा है, इसका उत्तर मैं अवश्य दूंगा। तो शिव उत्तर अवश्य देंगे का तात्पर्य यह है कि पूरा अस्तित्व एक अनुगूंज की तरह उसका प्रत्युत्तर देगा। जिस क्षण कोई साधक, कोई खोजी, कोई शिष्य सर्व कल्याण के भाव से भरता है, वो कभी अकेला अलग थलग नहीं रह जाता, उसके पास किसी भी बात का अभाव नहीं रह जाता, पूरा अस्तित्व प्रतिध्वनित होकर उसके साथ यात्रा करता है। तो उसमें सब कुछ शुभ और सुंदर प्रत्येक क्षण में, प्रत्येक कदम पर शामिल होता हुआ चला जाता है।